अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं हूं कामरान और आप देख रहे हैं MLT Hub with kamran। कैसे हैं डियर व्यूअर्स? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो है TORCH Test। इस टेस्ट को torch panel भी कहा जाता है, इस टेस्ट को torch screen भी कहा जाता है। वक्त ज़ाया नहीं करते, शुरू करते हैं अपना topic TORCH Test। Dear viewers, जो दोस्त मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और साथ में जो बेल का निशान है उसे भी दबा दीजिए ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके। सबसे पहले हम ये जानेंगे कि TORCH क्या है, TORCH Test क्या है। TORCH का जो वर्ड है ये एक फ्रेज़ है, यानी एक जुमला है, एक फ़िक्रा है, और ये एक फ़िक्रा, एक जुमला कंबाइंड टेस्ट के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इस एक टेस्ट में मुख्तलिफ़ किस्म के infections के बारे में जाना जाता है और उनका पता लगाया जाता है, और ये भी पता लगाया जाता है कि ये मुख्तलिफ़ किस्म के जो infections हैं तो ये कौन से जरासीम की वजह से हुए हैं। इस TORCH के टेस्ट में मरीज़ के खून में आईजीएम और आईजीजी की एंटीबॉडी के मुतल्लिक जाना जाता है और इन एंटीबॉडीज़ को डिटेक्ट किया जाता है, क्योंकि आईजीएम और आईजीजी एंटीबॉडीज़ इन मुख्तलिफ infections में तमाम में बनती हैं और तमाम infections में मुख्तलिफ़ किस्म के जो जरासीम होते हैं तो उसके ख़िलाफ़ ये एंटीबॉडीज़ बनती हैं, तो इसलिए मरीज़ के खून में TORCH Test के लिए आईजीएम और आईजीजी एंटीबॉडीज़ को देखा जाता है। अभी बात करते हैं कि ये जो TORCH का लफ्ज़ या फ़िक्रा है तो इसमें हर एक फ़िक्रे का क्या मतलब है और किस टेस्ट के लिए ये इस्तेमाल होता है। तो एक साइड पर बात करेंगे टेस्ट की और दूसरे साइड पर बात करेंगे ऑर्गेनिज्म की। तो TORCH के फ़िक्रे में, जुमले में जो सबसे पहला लफ्ज़ है वो है टी, और टी से बनता है toxoplasma test. Toxoplasma test toxoplasma gondii के लिए किया जाता है जो कि एक पैरासाइट है। TORCH के फ़िक्रे में, जुमले में जो ओ का लफ्ज़ है तो इससे बनता है अदर infections। तो अदर infections के लिए जो टेस्ट हम TORCH Test में करते हैं तो वो है सिफिलिस का टेस्ट, जो कि एक बैक्टीरियल डिजीज़ है और बैक्टीरिया को डिटेक्ट करने के लिए होता है, जिसका नाम सिफिलिस है। इसके अलावा ब्रुसेला के लिए टेस्ट किया जाता है, वो भी एक बैक्टीरियल बीमारी है। इसके अलावा एचआईवी का टेस्ट किया जाता है जो कि एक वायरस है। एप्स्टीन बार वायरस का टेस्ट किया जाता है जो कि एक वायरस की वजह से होता है। हेपेटाइटिस बी और सी का टेस्ट किया जाता है। हेपेटाइटिस बी भी वायरस है और हेपेटाइटिस सी भी वायरस है। इसके अलावा पार्वो वायरस का टेस्ट किया जाता है जो कि एक वायरस है, और वेरिसेला का टेस्ट किया जाता है।
जो कि एक वायरस है। TORCH के फ़िक्रे या जुमले में जो आर का लफ्ज़ है तो इसका मतलब है रुबेला टेस्ट, और रुबेला एक वायरल बीमारी है, एक वायरस है। TORCH के फ़िक्रे या जुमले में जो सी का लफ्ज़ है तो इससे बनता है साइटोमेगेलो वायरस टेस्ट, जिसे शॉर्ट फॉर्म में सीएमवी टेस्ट भी कहा जाता है, जो कि एक वायरल बीमारी है और एक वायरस के लिए ये किया जाता है। TORCH के फ़िक्रे या जुमले में जो एच का लफ्ज़ है तो इसका मतलब है हर्पीज सिम्प्लेक्स टेस्ट, जिसे शॉर्ट फॉर्म में एचएसवी टेस्ट भी कहा जाता है, और ये टेस्ट भी एक वायरस के लिए होता है। तो डियर व्यूअर्स, आपने देखा कि एक TORCH का जो कंबाइन नाम है तो इस कंबाइंड टेस्ट में तकरीबन 12 टेस्ट किए जाते हैं। इस लेक्चर की सबसे अहम पॉइंट पर आते हैं और वो ये है कि इस TORCH test की तशख़ीसी अहमियत क्या है, ये TORCH test क्यों और किन लोगों में किया जाता है। तो ऐसी ख़वातीन जिनका इरादा हो कि वो बच्चे पैदा करें तो उनके खून में ये टेस्ट TORCH का किया जाता है और देखा जाता है कि इन 12 infections में से कोई ऐसा इन्फेक्शन तो इनके खून में मौजूद नहीं है जिसकी वजह से इनके बच्चे को फिर तकलीफ़ पहुंचेगी और बच्चे में कंजेनिटल infections हो सकते हैं। इसके अलावा जो हामिला ख़वातीन होती हैं तो हमल के दौरान उनके खून में TORCH का टेस्ट किया जाता है और पता लगाया जाता है कि इन 12 infections में से कोई इन्फेक्शन तो मौजूद नहीं है, क्योंकि अगर कोई इन्फेक्शन मौजूद होगा तो ख़तरा फिर बच्चे को होगा। इसके अलावा TORCH का टेस्ट बहुत मददगार साबित होता है कि इस टेस्ट की मदद से जो ताज़ा और फ्रेश या रीसेंट इन्फेक्शन है उसका पता लगाया जाए, क्योंकि उसमें फिर आईजीएम की एंटीबॉडी पॉजिटिव आती है, और या फिर ये पता लगाया जाए कि मरीज़ को इन्फेक्शन कहीं पास्ट में, माजी में तो नहीं हुआ, या मरीज़ को इन्फेक्शन हुआ था और वो रिकवर हो चुका है, तो ऐसे लोगों में फिर आईजीजी की एंटीबॉडी जो है वो पॉजिटिव आती है। इसके अलावा ये टेस्ट ऐसे बच्चों में भी बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल होता है जिनको कंजेनिटल इन्फेक्शन की अलामात मौजूद होती हैं। तो डॉक्टर को जैसे ही शक पड़ता है कि इन 12 infections में से कोई ऐसी अलामात हैं जो बच्चे में मौजूद हैं, बच्चे का सर छोटा है या बड़ा है, बच्चे का जो वेट है वो ठीक नहीं है, वो कम है, बच्चे को झटके आते हैं, तो अगर इस तरह की अलामात होंगी तो ऐसे बच्चों में भी डॉक्टर TORCH का टेस्ट लिख कर देगा और फिर हम देखेंगे कि इन 12 infections में से कोई इन्फेक्शन तो इस बच्चे में नहीं मौजूद कहीं जिसकी वजह से बच्चे को कंजेनिटल इन्फेक्शन हुआ है। अभी बात करते हैं कि TORCH test के लिए खून का नमूना किस बोतल में लिया जाता है। तो 4 से 6 एमएल खून का नमूना लिया जाता है रेड टॉप ट्यूब में या फिर जेल वाली ट्यूब में। इस नमूने को हम सेंट्रीफ्यूज करते हैं और सीरम को निकालते हैं और सीरम को फिर ELISA की मशीन में रखते हैं या फिर किसी और एडवांस मशीनरी में सीरम को रखते हैं और आईजीएम और igg antibodies का पता लगाते हैं।
बहुत ज़्यादा शुक्रिया MLT Hub with kamran देखने के लिए। उम्मीद है ये लेक्चर आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। हमारे channel MLT Hub with kamran को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।